टेगोर स्कूल के ओनलाइन डिजिटल प्लेटफरम में मैं आपका स्वागत करता हूँ तोड़े वी आर डिसक्स अबाउट दा बायो मोलिक्यूल जो की बायोजी का एक बेसिक चेप्टर है तो फरस्ट ओफ आल हम बात करते हैं कि वट इज बायो मोलिक्यूल तो बायो मिन्स होता है लिविंग और्गनिजम्स तो देन आल दा मोलिक्यूल विच आर प्रजेंट इन ए लिविंग और्गनिजम्स नौन एज बायो मोलिक्यूल तो कुछ बुक्स के अंदर ये भी दिया गया है कि अगर कोई सेल है इन ए पर्टिकूलर सेल आल टाइप्स ओफ मोलिक्यूल आर नोन एज सेलूलर पूल और बायो मोलिक्यूल बेसिकली जो बायो मोलिक्यूल होते हैं उनको हम टू पार्ट्स के अंदर कलाशिफाइड करते हैं वन इस ओर्गेनिक बायो मोलिक्यूल और ओर्गेनिक जो बायो मोलिक्यूल होते हैं इनके अंदर हम डिसकस करेंगे कार्बो हाइड्रेट प्रोटीन फैट एंड न्यूकलिक एसिड डिन ने और आर ने सेकिंड जो बायो मोलिक्यूल होते हैं और इन ओर्गेनिक जो बायो मोलिक्यूल होते हैं इसमें हम कंसीडर करते हैं मिनरल आइन्स को और वाटर को तो यह तो बेसिक क्लासिफिकेशन है किसका बायो मोलिक्यूल का कि दियार क्लासिफाइड इंटू टू केटेग्रीज ओर्गेनिक बायो मोलिक्यूल एंड इन ओर्गेनिक बायो मोलिक्यूल तो फर्स्ट ओफ़ाल अगर हम बात करें कि हाउट टू एनलाइज केमिकल कंपो है हम we take any living tissue first of all हम क्या करेंगे कोई भी living tissue ले ले लेंगे चाहे वो plant tissue हो या वो animal tissue हो और इस जो living tissue है इसको हम क्या करते हैं ग्राइंड करते हैं ग्राइंड विद्ध ग्राइंड विद्ध ट्राइक कलोरो एसिटिक एसिट जैसे CS3COOH क्या होता है अगर आप यहां पे जो hydrogen component है उसको आप कलोरिन के तीन मोलिक्यूल से रिप्लेस कर लें तो वो क्या बन जाएगा आपके ट्राइक कलोरो एसिटिक एसिट तो सबसे पहले हम कोई भी plant हो या animal हो उसका एक living tissue लेंगे crap after that grind with tricolorocytic acid then we get celery और on the paste हमें क्या मिलेगा celery and paste celery और paste क्या होता है कि इसके अंदर liquid part भी होता है और solid part भी होता है । जो liquid और solid part होता है इसका हम क्या करते है क्या क्या कुरिफिकेशन करते हैं तो इसका प्यूरिफिकेशन करने के लिए अप क्या करेंगे माली जी हम लेते हैं एक टेस्ट ट्यूब आपने एक टेस्ट ट्यूब लिया और इस टेस्ट ट्यूब के उपर आपने यहां पर क्या लगा दिया? कोटन और कोटन लगाने के बाद इसके उपर जो यह सलेरी है इसको इसके अंदर डाल देंगे तो यह जो celery है जब आप इसके अंदर डालेंगे तो इसके अंदर मैंने कहा था liquid और solid दोनों पार्ट है तो इसका जो liquid पार्ट है वो filtrate होकर कहां आ जाएगा इस test tube में आ जाएगा और यह जो पार्ट होता है यह क्या होगा acid soluble part और जो पार्ट filter नहीं होगा वो यहाँ पर deposit हो जाएगा और यह क्या होगा आपका acid insoluble part जो soluble part है वो filter होके आपके कहां पर आ जाएगा इस test tube में आ जाएगा और जो unfiltered part है वो यहाँ पर test tube के ऊपर ही cotton के उपर है जाएगा deposit हो जाएगा तो इस जो acid soluble part होता है इसके अंदर आपको मिलेगा organic compound, यहां पर आपको क्या मिलेगा, organic compound, और जो यह acid insoluble part होता है, यहां पर आपको क्या मिलेगा, inorganic compound, तो यह organic और जो inorganic compounds होते हैं, तो जो organic compound जो है, वो क्या है आपके, bio molecule, all the molecules which contain carbon compound known as bio molecule, तो आपने देखा कि जो bio molecule है, वो क्या है, all the living molecules या molecules which are present in a living organisms are known as bio molecule, जब हम बात करें, bio molecules के analysis की, या separation की, देखे, analysis और जो separations, जो है compound का, वो हम higher classes के अंदर पढ़ते हैं, लेकिन आपको जो introductionary part है, इस chapter का, उसके अंदर थोड़ा सा mention किया गया है, कि आप किस प्रकार से, जो bio molecules होते हैं, उनका analysis कर सकते हैं, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक living tissue लेते हैं, जो रो acidic acid के साथ, जब आपने grind किया, तो आपको क्या मिला, slurry and paste, slurry और जो paste होता है, उसमें liquid part भी होता है, और solid part भी होता है, तो आपने इसको देखा कि cotton से हमने इसको filter किया, तो जो filtrate part है, जो acid soluble part होता है, उसके अंदर आपकी organic compounds होते हैं, और जो unfiltered part होता है, acid insoluble part होत होते हैं, तो हम कह सकते हैं कि all the organic compounds which are present in a living organisms or a living tissue is known as a biomolecule, तो देखिए, जो biomolecules जो होते हैं, अगर हम इसकी बात करें organic compound की, या inorganic compound की, तो कोई भी जैसे living cell या living part है आपका, तो जो living part है, अगर आपने इसको क्या किया, burnt किया, या आपने इसको जलाया, तो क्या होगा, जो इसका carbon compound होता है, वो क्या हो जाएगा, फिर oxidize हो जाएगा, और oxidize होकर जो carbon part है, वो atmosphere के अंदर release हो जाता है, तो जब भी आप किसी living part या living tissue को, जब आप burnt करते हो, तो उसमें जो carbon compound है, वो carbon dioxide की form के अंदर क्या हो जाते हैं, एटमोस्फियर के अंदर release हो जाते हैं, और जो आपका inorganic compounds होते हैं, वो आपके किस में रह जाएगे फिर, वो आपके S के अंदर present होते हैं, तो ये तो क्या था, आपका biomolecules जो है, उसका introductory part था, तो biomolecules जो होते हैं, वे living और non-living, दोनों organisms या हम कहें living organisms या हम कहें non-living जो components होते हैं, हमारे earth crust के अंदर, उन दोनों के अंदर present होते हैं, लेकिन इसके अंदर जो उनकी percentage होती है, वो क्या होती है, डिफरेंट होती है, जैसे आप carbon है, hydrogen है, oxygen है, अगर हम इनके dry weight की बात करें, तो क्या है कि जो carbon का percentage है, अगर हम बात percentage अलग होगा, और living जो organisms होते हैं, उनके अंदर carbon, hydrogen और oxygen का जो percentage होता है, वो क्या होता है, डिफरेंट होता है, अलग होता है, और इसलिए आपकी जो notebook है, जो NCRT है, उसके अंदर आपको एक table दे रखी है, जिसके अंदर आपको दे रखा है comparison, जो है, वो किया गया है, comparison of element present in non-living and living matter, जैसे आप carbon की बात करें, तो जो non-living होता है, उसके अंदर कितना होता है, 0.14% होता है, और अगर हम बात करें, human body की, तो उसके अंदर 0.5% जो है, weight के according, क्या होता है, carbon present होता है, तो वो आपको इसके अंदर क्या करना है, डिसकस करना है, और बाकी जो ये purification पढ़ना है, आपको higher classes के अंदर पढ़ना है, ठीक है, तो आप उसको एक बार note कर लीजी, तो अभी आपने देखा, कि जो biomolecule है, आपने उसको note भी किया, कि जो biomolecule है, उसका हमने analysis किया, तो biomolecule का जब हम analysis करते हैं, तो according to their molecular weight, biomolecules are classified into two categories, अगर हम बात करें किसकी, on the basis of molecular weight, अगर molecular weight के according, अगर आप biomolecule को classified करेंगे, तो एक तोगा आपका macromolecule, और second आपका होता है, micro molecule, तो जो macromolecules जो होते हैं, उनका जो molecular weight होता है, वो क्या होता है, ज्यादा होता है, और high molecular weight वाले जो आपके biomolecules होते हैं, उनकों क्या बोलते हैं, macromolecule, for the example, अगर हम बात करें, प्रोटीन है, और आपका fat है, और जो आप carvohydrit पडेंगे, उसके अंदर आपके एक class होती है, polysacurized, तो ये जो हैं, ये किसके अंदर आते हैं, macromolecules के अंदर आते हैं, those biomolecules, their molecular weight is high, approximately 8000 dolton, are known as macromolecules, और उनका example मैंने आपको बताया, protein है, fat है, polysacurides है, और जो macromolecules जो होते हैं, उनका जो molecular weight जो होता है, वो comparatively क्या होता है, कम होता है, for the example, अगर हम बात करें, amino acid, monosacuride, monosacuride जो है, वो एक कार्वाइड़ेट का टाइप से हैं, जब आप पढ़ेंगे कार्वाइड़ेट का classification, तब आपको डिटेल में बताएंगे, कि कार्वाइड़ेट्स are classified into three categories, monosacurides, oligosacuride and polysacuride, लेकिन अभी हमें ये दे molecules हैं, जिनका molecular weight ज्यादा है, they are known as macromolecules, और जिनका जो molecular weight कम है, उसे हम क्या कहेंगे, micromolecules, जैसे amino acids हैं और monosacuride हैं, तो हम इस chapter के अंदर एक particular जो biomolecules हैं, उनको हम पढ़ेंगे, तो first of all, हम किसके बारे में बात करेंगे, amino acids, amino acids, जो amino acids होते हैं, ये क्या होते हैं, units होते हैं, protein की, हम कहते हैं, protein is the polymer of amino acids, यानि protein का जो formation होता है, वो किस से होगा, amino acids से होता है, और ये क्या है, एक परकार के, आपके micromolecules होते हैं, first of all, अगर आप देखें, इस word को देखें, amino and acids, तो इसके अंदर एक तो आपका amino group होता है, और ये कापका इसके अंदर acid group होता है, जिसको आप carboxyl group बोलते हो, COOH, अगर मैं एक general structure की बात करूँ, amino acids की, तो इसमें क्या होता है, देखें, एक carbon compound होता है, और इस carbon compound के अंदर आपको पता है, जो carbon की जो valency होती है, वो कितनी होती है, आपकी, four valency होती है, ठीक है, तो सब से पहले, carbon की जो एक valency है, उसके अंदर हम क्या होता है, एक जो valency है, उसके अंदर, amine group होता है, और एक जो आपकी valency होगी, उसके ओपर COOH, जिसको आप क्या बोलते हो, carboxyl group बोलते हो, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि amino, यानि amine group है, acid carboxyl group है, यहाँ पर जो इसकी fourth valency है इसको मैं डिनोट कर रह रहा हूं आरसी जो आ है यह किया होते है वैरियेबल होता है मलब यह तीन जो आपकी है वह तु सेम होगी यह कारिबन की तीन वजाने एक पे आपका हैडरोजन होगा एक पे आपके कार्बोक्सील और पॉर्डिंग हम बात करते हैं कि जो इमीनोअशिद्स हैं का हम क्या करते हैं लॉमन कलेचर करते हैं वैसे यज़ा आग której अखेशिप थे हैं तो हम पढ़ेंगे कि जो amino acids होते हैं वो आपस के अंदर क्या होते हैं बाइंड होते हैं और किसका formation करते हैं protein का formation करते हैं तो protein synthesis के अंदर 20 amino acids जो होते हैं वो क्या करते हैं participate करते हैं और अपनी body के अंदर जो hundred amino acids होते हैं वो क्या होते हैं structural proteins होते हैं यानि वो protein synthesis नहीं करते बोड़ी के अंदर जो और metabolic activities होती हैं उसके अंदर वो क्या करते हैं participate करते हैं तो यहां पर यह 100 amino acids हैं और यह क्या है 20 amino acids हैं अगर हम बात करें कि amino acids जो होते हैं उनको हम classified करें according to their necessity मतलब उनकी आवशक्ता के अधार पर अगर हम जो amino acids हैं उनको अगर हम classified करते हैं तो वे दो category के अंदर हम इसको क्या कर सकते हो आप इसको classified कर सकते हो पहली जो आपकी category है वो कौन सी है पहली जो category है आपकी उसे आप कहते हो essential amino acid और जो आपकी दूसरी category है second category है इसको आप बोलते हो non-essential amino acid तो amino acid का जो classification है वो आपने क्या किया है according to their necessity आपकी आफशक्ता के अधार पर तो जो essential amino acids होते है ना it can be necessary in your diet यह आपकी diet के अंदर होने चाहिए क्योंकि इनका synthesis body के अंदर नहीं होता तो जो amino acid आपकी body के अंदर synthesize नहीं होते उनको आपको food से लेना पड़ता है यानि आपको outer source से लेना पड़ेगा तो वे क्या है आपके लिए essential है second आप देख सकते हो जो आपका non-essential जो amino acids होते हैं यह essential नहीं होते क्योंकि इनका formation हमारी body के अंदर होता है और body के अंदर अगर इन amino acids का synthesis हो जाएगा तो हमें इन्हें outer environment से outer source से हमें नहीं लेना पड़ेगा और outer source से अगर हम इन्हें नहीं लेंगे तो वह क्या हो जाएंगे फिर आपके non-essential amino acids तो यह तो हो गया आपके according to the year necessity तो अगर मैं आपको बता देता हूं एक बार फिर से repeat क protein जो protein synthesis पढ़ेंगे तब हमें पता चलेगा protein star polymer of amino acids amino acids के अंदर जो carbon है इसमें एक तो H group होता है जो common होता है सबी amino acids के अंदर present होता है amino है तो यहां पर NH2 group भी होगा acid है it means यहां पर COH group भी होगा fourth जो आपका valency है जिसे मैंने R से denote किया है यह जो R है यह क्या है variable है और यह जो R है यह change होता रहता है मैं कहे रहा हूं कि जो 20 amino acids are participate in protein synthesis process तो जो 20 amino acids हैं उनके अंदर हम कह सकते हैं कि जो यह R है ना यह different होगा बाकी यह तीनों वैलेंसी जो हैं वो सभी amino acids के अंदर क्या है common है same है और जो 100 amino acids होते हैं यह body की जो other metabolic requirement है उनको complete करते हैं और according to the necessity जो अगर हम बात करें amino acids की तो they are classified into two categories one is the essential amino acids and second is the non essential amino acids जो essential amino acids होते हैं वो आपकी food के अंदर present होने क्या है जरूरी है यानि essential amino acids जो हैं यह अपनी body में synthesize नहीं होते हम इन्हें outer source या food या diet से हम लेते हैं तो they are essential amino acids and non essential amino acids जो हैं इन amino acids का synthesis अपनी body के अंदर होता है हमें इन्हें outer source यानि food या diet के थूरू हम इनको नहीं लेते हैं तो यह क्या हो गया आपके non essential amino acids होते हैं ठीक है अब बात करते हैं किसकी यहाँ पे carbon के valency की तो अगर मैं यहाँ पर बात करूँ कि यह R है अगर मैं यहाँ इस R की जगें क्या हो H तो उस amino acid को आप क्या कहोगी glycine क्यों सा amino acid हो जाएगा glycine तो glycine हो गया ही अब glycine के अंदर के यहाँ पर R की जगें क्या था H क्योंकि मैंने बताया था कि जो 20 types of amino acids they are participated in protein synthesis process they are different by their R group मतलब जो R इर्खा जो variable part है यह R ही change होगा अगर यहाँ पर R की जगें क्या हो H तो उस amino acids क्या कहेंगे glycine मान लेते हैं इस R की जगें पे क्या हो यह C है मैंने कहा था H सभी के अंदर common होता है यह क्या हो गया आपका COOH और यह आपका क्या हो गया NS2 ठीक है और अब यहाँ पर मान लेते हैं इस R group की जगें क्या है यहाँ पर CH3 जो CH3 है तो इस amino acid का नाम क्या हो जाएगा LA ने इसको बोलेंगे हैं LA तो आपने देखा कि जो यहाँ पर इस amino acids के अंदर और इस amino acids के अंदर जो तीनों वैलेंसी है वो क्या है आपकी सेम है चैंज यहाँ पर क्या हो रहा है only alkyl group या R group यह हम कह सकते हैं variable तो यहाँ पर third देख सकते हैं आप वैसे अगर मैं आपको ए amino group है और यहाँ पर आपका COOH group है और यहाँ पर R की जगें हमने क्या लगा दिया CH2OH क्या लगा दिया यहाँ पर CH2OH तो इस amino acid का नाम क्या हो जाएगा सेदीं इसको हम क्या कहेंगे सेदीं तो आप देख सकते हो कि जो amino acids जो है उनके अंदर यह R group है ना यह क्या है variable है और उ राती है अभ अगर देखिए कुछ है आप बुक्स के अंदर आप पड़ेंगे помощ कि जो aminoacids जो होते हैं ना वेक्या होते है ऐलेफैटिक अखिट य also our aromatic amino acids देखिए वैसे तो एक chemistry का part है aliphatic aromatic लेकिन हम थोड़ा सा इसके बारे मी बता देते हैं कि कुछ books के अंदर आपको ये भी मिलेगा देखने के लिए कि aliphatic amino acids और कुछ जो books हैं उसके अंदर आपको मिलेगा aromatic aromatic amino acid इसके अंदर आप देखिए किस प्रकार से इसको classified करेंगे aliphatic क्या है जैसे मानलो यहां पे है h group है h है मैंने का था ये तो तीनो वलेंसी सेम है r की जगे h था तो वो क्या हो गया glycine अगर r की जगे हमने क्या लगाया methyl group लगाया तो तो वो क्या हो गया alanine और r की जगे हमने क्या लगाया था ch2o h तो वो क्या हो गया serine तो यहां पर जो यह cs3 है तो आपको पता है कि जब हम chemistry पढ़ते हैं तो उसके अंदर आपने देखा होगा कि जैसे कोई carbon है तो carbon की long chain होती है तो carbon की अगर यह जो alkyl group है जैसे r है यहां पर cs3 के जगें cs2 cs3 एक long chain होगी तो हम उसे क्या कहेंगे aliphatic amino acids अगर मां लीजिए aromatic amino acids मेंस हो गया अगर यहां पर जो r group है उसकी जगें पर कोई closed chain हो carbon की या कोई aromatic ring हो तो हम उसे क्या कहेंगे aromatic amino acids जैसे हम बात करते हैं कि जो है उसके अंदर हम देखते हैं कि यह जो यहां पर है एक फैनाइल ग्रूप जो है वह और जुड़ जाता है एड हो जाता है तो हम उसे क्या कहेंदेंगे फिर aromatic amino acids ठीक है तो यह तो थी आपके structures of amino acids ठीक है इसको आप एक बार थोड़ा note करना चाहे तो इसको note कर लीजी तो अभी हम discuss कर रहे थे amino acids के बारे में आपने कुछ note भी किया जिसके अंदर मैंने आपको बताया कि कोई भी जो amino acids होता है उसके अंदर एक H group होता है एक आपका amine group होता है एक आपका carboxyl group होता है और जो fourth valency है वो क्या होती है आपकी variable होती है जिसको हम denote करते है आर से आर मींस हो गया variable group या alkyl group अब देखिए अगर हम बात करें amino acids के nature की अगर हम बात करें amino acids के nature की तो आप देख सकते हो कि amino acids के अंदर मैं ली दो group है एक तो आपका amine group है तो amine group जो है उसकी nature आपकी क्या हो जाएगी basic और आपका जो c o h group है उसका nature क्या होगा acidic तो अब यहां पर आप देख सकते हो कि nature जो है वो क्या हो गया basic nature भी है आप देख सकते हो acidic nature भी है क्योंकि दोनों group है इसके अंदर तो लेकिन हम यह कह सकते हैं कि some amino acids are acidic in nature some amino acids are basic in nature and some amino acids are neutral in nature तो देखिए ऐसा classification किसके भियाब पे होता है वो इन group के number के according होता है मा लिज्ये co-h group ज़ादा है तो हम उसे क्या कहेंगे acidic amino acids क्या कहेंगे उसे acidic amino acids तो acidic amino acids जो है उसके अंदर हम कह सकते हैं, कि जो आप COOH जो आपका ग्रुप है, वो क्या होंगे? नंबर में ज्यादा हुँगे, तो उसे हम क्या कहा देंगे? एसि डीक अमीनाशिड कैसे आज़े सकते हैं, गलूटामिक गलूटामिक जो अमीनाशिड कि वो क्या होगा? आपका acidic वैसे ही अगर हम यह कहें कि NH2 group जो है उसके according हम कह सकते हैं कि ये कुछ amino acids होते हैं उनका जो nature होता है वो कैसा होता है वे nature में कैसे होते हैं वे होते हैं आपके basic जैसे अगर हम बात करें कि इसकी lysine की तो lysine है उसका nature कैसा होगा basic अगर हम कहते हैं कुछ amino acids होते हैं वो क्या होते हैं nature के अंदर neutral होते हैं neutral amino acids तो neutral जो amino acids हैं उसका अगर हम example की बात करें तो वो क्या होता है आपका welline amino acids जो होता है वो neutral होता है तो हम कह सकते हैं कि amino acids जो है उसके अंदर एक तो NH2 group है that are basic nature और एक आपका COH group है, that are acidic in nature, तो जो COH group है और जो NH2 group है, उसके नंबर के according ही हम ये classified करते हैं, कि some are acidic amino acids, and some are basic amino acids, and some are neutral amino acids, for the example, welling, अब बात आती है कि इसकी amino acids जो है, उसके अंदर आप देख सकते हो, कि ये जो COH group है, ये क्या है? acidic है, और जो NH2 है, वो क्या है, आपका basic है, तो आपने पढ़ा होगा कि जो H positive, donate करता है, उसे हम क्या कहते है, acid कहते है, और जो NH2, जो base है, जो H plus को accept करता है, वो क्या होता है, basic होता है, तो अगर मैं structure को इस परकार से represent करूँ, ठीक है न, तो हम ये कह सकते हैं, कि जैसे ये R है sorry, ये C है, ये आपका H group हो गया, ये आपका NH2 group है, ये आपका R group है, और ये आपका COOH group है, तो ये दो group है, तो ये acid group है, ये क्या करेगा, H positive को release करेगा, इसने H positive को release किया, तो यहाँ पर क्या आ गया, negative charge, ये H plus को accept करेगा, तो यहाँ पर क्या आ गया, positive charge, ठीक है, तो अब इसको क्या बोलते हैं हम, जविटर आयन, जविटर आयन बोलते हैं इसको, तो देखिए, ये, आप देख सकते हो कि ये एक परकार से हम कह सकते हैं कि, इस, को हम इस साइन से डिनोट करते हैं, आपने कमेस्ट्री पड़ा होगा, reversible जो reactions होती हैं उसको हम denote करते हैं तो यह जो amino acid की जो general form है वो आपके cytoplasma या किसी cell के अंदर जविटर आइन की form के अंदर भी मिल सकती है तो आज हमना introduction भी part था जिसके अंदर first of all we are discuss about the what is the biomolecule after that chemical analysis of a biomolecule और उसके बाद हमने detail के अंदर पढ़ा amino acids के बारे में जो amino acid हैं उनकी structure के बारे में मैंने बताया types of amino acids 20 types of amino acids are participate in protein synthesis and 100 amino acids are participate in other metabolic function in our body after that आपने देखा कि amino acids जो होते हैं वो essential भी होते हैं और क्या होते हैं आपके non-essentials भी होते हैं इसके बाद मैंने आपको basic और acidic nature के बारे में बताया कि amino acids जो है acidic भी हो सकते हैं basic भी हो सकते हैं और neutral भी हो सकते हैं on the basis of the number of COH group and NH2 groups और आपने देखा कि जो amino acids जो होते हैं वे जविटर आइन की form के अंदर अपनी body के अंदर परजेंट होते हैं thank you students have a good day कि हुआ करें अपनी टोथयऊ प्राइचा करें करा jets